छियालीस हजार साल पुराना कीड़ा जिंदा हो गया है और क्या यह हमारे लिए खतरनाक होगा? छियालीस हजार साल यानी जब वूली मैमथ बड़े दांतों वाला बाघ धरती पर जिंदा थे। ये कीड़ा तब भी था एंड थैंक्स टू permafrost आज भी है। ये राउंड वर्म साइबेरियाई पर्माफ्रॉस्ट में सतह से 40 मीटर नीचे सुप्तावस्था यानी मरने और जीने के बीच की स्थिति में एग्जिस्ट करता रहा। ऐसी स्थिति में हार्ट बीट बहुत कम हो जाती है, लेकिन जीवन चलता रहता है। इसे क्रिप्टोबायोसिस के रूप में जाना जाता है, यानी पानी या ऑक्सीजन के बिना बेहद ठंडे तापमान और अत्यधिक नमकीन परिस्थितियों में भी यह जीवित रह सकता है। ऐसे सौ कीड़े जर्मनी लाए गए हैं। इसको पैनाग्रोलाईमस कोलेमेनिस का नाम दिया गया है। अब यह खतरनाक है या नहीं फिलहाल नहीं पता, लेकिन जॉम्बी वायरस की तरह यह खतरनाक हो भी सकता है क्योंकि इसके बारे में ह्यूमन बींग्स ज्यादा नहीं जानते।